नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। आज अपन पढ़ेंगे Veterinary Medicine से रिलेटेड नेक्स्ट पॉइंट। कल की क्लास में अपन ने पढ़ा था Veterinary Medicine से related metabolic disease of cattle and buffalo, यानी जनरल बीमारियां जो होती है उपापचय से संबंधित, उनके बारे में कल की क्लास थी। आज की क्लास में अपन पढ़ेंगे डिफरेंट Protozoal Disease। ठीक है, लाइव स्टॉक में प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारियां जो होती है उनके बारे में आज की क्लास में अपन पढ़ेंगे। ठीक है, आज का अपना टॉपिक है Protozoal Disease, यानी प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारियां। ठीक है, प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारियां। तो देखिए, सामान्य बीमारियां जो प्रोटोजोआ से होती है गाय और भैंस में, उनके बारे में अपन पढ़ेंगे। तो देखिए, पहली बीमारी इसमें पढ़ेंगे अपन Theileriosis. Theileriosis, ठीक है, ब्लड प्रोटोजोआ है थैलेरिया, जिसके कारण बीमारी होती है, उसे क्या बोला अपन ने, Theileriosis बोल दिया। ठीक है, Theileriosis के और दूसरे नामों की बात करें तो इसको क्या बोलते हैं अपन, ईस्ट कोस्ट फीवर। ठीक है, और क्या बोल सकते हैं, रोडेशियन टिक फीवर, ये इसके उपनाम होते हैं भाई। ठीक है, Theileriosis के। अब Theileriosis जो होता है इसका कारक क्या होता है, देखिए अपन इसमें क्या क्या पढ़ेंगे सभी बीमारियों के लिए। सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, कारक, यानी वो बीमारी किसकी वजह से होती है। ठीक है, उसे क्या बोलेंगे, उस रोग का रोग कारक बोलेंगे। दूसरा पॉइंट अपन पढ़ेंगे उसमें वाहक। वाहक का मतलब क्या होता है कि वो बीमारी एक जानवर से दूसरे जानवर में ट्रांसमिट किसकी वजह से हो रही है। ठीक है, एक जानवर से दूसरे जानवर में उस बीमारी के फैलने का कारण क्या है, उसे क्या बोला अपन ने, वाहक बोल दिया। उसके बाद में पढ़ेंगे उस बीमारी के सामान्य लक्षण क्या क्या होते हैं। ठीक है, और उसके बाद में पढ़ेंगे उस बीमारी का उपचार कैसे किया जाता है। ये पॉइंट्स रहेंगे अपने आज की क्लास में। तो पहला अपन पढ़ रहे हैं Theileriosis। तो Theileriosis का जो कारक होता है, कारक की बात करूं मैं तो इसका जो कारक है वो क्या है, थैलेरिया एनुलाटा। ठीक है, थैलेरिया एनुलाटा और थैलेरिया परवा, ये जो दोनों थैलेरिया की स्पीसीज है ये किसमें रोग उत्पन्न कर रही है, गोवंश में। गोवंश में Theileriosis का कारण क्या होता है, थैलेरिया एनुलाटा हो सकता है या थैलेरिया परवा हो सकता है। थैलेरिया जो एनुलाटा है इसकी वजह से क्या उत्पन्न हो रहा है? ट्रोपिकल Theileriosis, ठीक है। थेलेरिया एनुलाटा के कारण होने वाला Theileriosis क्या कहलाता है? ट्रॉपिकल Theileriosis कहलाता है। जबकि थेलेरिया परवा के कारण उत्पन्न होने वाला Theileriosis क्या कहलाता है? ईस्ट कोस्ट फीवर बोलते हैं इसको, ठीक। ये बात की अपन ने गोवंश के लिए। गोवंश में थेलेरिया से होने वाली बीमारी को क्या बोलते हैं और उनके रोग कारक क्या होते हैं। नेक्स्ट देखिए इसमें थेलेरिया हिरकी या थेलेरिया ओविस, ठीक है। ये दोनों जो थेलेरिया की स्पीसीज है ये पाई जाती है भेड़ एवं बकरी वंश में, ठीक है। भेड़ एवं बकरी में Theileriosis का कारण क्या होता है? Theileriosis हिरकी या थेलेरिया ओविस। इनकी वजह से देखिए क्या होता है, इसको बोलते हैं अपन मैलिग्नेंट ओवाइन Theileriosis, ठीक है। मैलिग्नेंट ओवाइन Theileriosis किसकी वजह से हो रहा है? थेलेरिया हिरकी की वजह से। और थेलेरिया ओविस की वजह से क्या होता है? बेनाइन, बेनाइन ओवाइन Theileriosis, ठीक। तो ये रोग कारक हो गए Theileriosis के, ठीक है। गाय में कौन सा हो गया, भैंस में कौन सा होता है, भेड़ और बकरी में कौन सा होता है, इनके नाम पढ़े और इनसे होने वाला जो Theileriosis है उसको किस दूसरे नाम से जाना जाता है, ये पढ़ा अपन ने, ठीक है। दूसरा पॉइंट आता है इसमें कि जो Theileriosis है या थेलेरिया जो पैरासाइट है, प्रोटोजोआ है, वो किस में पाया जाता है? डब्ल्यूबीसी में पाया जाता है, ठीक है। डब्ल्यूबीसी के अंदर पाया जाता है, ये पहला पॉइंट, डब्ल्यूबीसी का पैरासाइट है। दूसरा क्या होता है, Theileriosis से ग्रसित कोई जानवर है उसका अपन ब्लड टेस्ट करवाएं या उसके ब्लड फिल्म की जांच करवाएं तो उसमें क्या मिलता है अपने को, थेलेरिया के मल्टीन्यूक्लिएट, मल्टीन्यूक्लिएटेड मैक्रोसाइजोंट। क्या मतलब हुआ इसका? बहुकेंद्रकीय बड़े आकार के साइजोंट मिलते हैं, किसके? थेलेरिया के, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं अपन? Koch blue body, Koch blue body, ठीक है। शॉर्ट में क्या बोल दूं मैं इसको? K B B. Koch blue body किसमें मिलेगी भैया? Theileriosis के केस में मिलेगी, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सी पॉइंट है जहाँ से अपनी एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो अपने को क्या ध्यान रखना है, Theileriosis डब्ल्यूबीसी के अंदर पाया जाता है और कोच ब्लू बॉडी भी किसमें मिलती है? Theileriosis में मिलती है। तो ये हो गई इसके बारे में सामान्य जानकारी। अब आते हैं अपन इसके वाहक पे, ठीक है। रोग कारक तो क्या हो गया इसका? थेलेरिया हो गया, ठीक है। ये सारे रोग कारक हो गए इसके, थेलेरिया अनुलेटा, थेलेरिया परवा, ठीक है, जो भी स्पीसीज अपन ने पढ़ी। तो थेलेरिया स्पीसीज तो होती है इसका रोग कारक, और इसका जो वाहक होता है, वाहक क्या होता है इसका? टिक्स होते हैं, चू टिक्स, चीचड़ जिसे बोलते हैं अपन, चीचड़ा, जानवर के शरीर पे जो चींचड़ होते हैं, टिक्स होते हैं, वो क्या करते हैं, इस रोग को एक जानवर से दूसरे जानवर में पहुंचा देते हैं। तो रोगवाहक क्या है इसका? टिक्स है भैया, चींचड़ बोल दूं मैं इसको, ठीक है। कौन सी प्रजाति के होते हैं ये? हाइलोमा, हाइलोमा, ठीक है, हाइलोमा प्रजाति के टिक्स होते हैं Theileriosis के वाहक। तो दूसरा क्वेश्चन क्या बनता है अपने को कि Theileriosis का वाहक क्या होता है? टिक्स होता है। कौन सी स्पीसीज का होता है वो? हाइलोमा का होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। अब आते हैं अपन इसके लक्षणों पे। तो देखिए Theileriosis जो लोग फील्ड में काम करते हैं उन्होंने देखा भी होगा Theileriosis का केस, उसको पहचाना कैसे जाता है, ठीक है, क्या क्या लक्षण देखने को मिलेंगे। जैसे ही अपन Theileriosis से ग्रसित जानवर के पास जाएंगे तो सबसे पहला पॉइंट अपने को क्या दिखाई देगा कि उसके शरीर पर, शरीर पर चीचड़ लगे हुए होंगे बहुत सारे, ठीक है, टिक्स जिसे कह रहे हैं अपन, शरीर पे क्या होंगे, बहुत सारे टिक्स लगे हुए दिखाई देंगे अपने को, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जब उसका टेम्परेचर लेंगे तो क्या दिखेगा अपने को, हाई फीवर, बहुत तेज बुखार दिखाई देता है उसमें, ठीक है, बहुत तेज बुखार होता है Theileriosis के केस में। नेक्स्ट पॉइंट आता है इसमें, जानवर का जो शरीर है उसकी सुपरफिशियल, सुपरफिशियल लिम्फ नोड्स, जो लसिका ग्रंथियां होती है, लसिका गांठें होती है, वो सूजी हुई होती है, ठीक है। अब लसिका ग्रंथियां कहाँ कहाँ होती है जानवर में? लिम्फ नोड होती है, जैसे अपन गले के नीचे, जानवर के गले के नीचे टच करके देखेंगे तो अपने को वहाँ लिम्फ नोड मिलेगी जो कि सूजी हुई होगी, टॉन्सिल जिसे बोलते हैं अपन, वो लिम्फ नोड ही होती है एक प्रकार की। तो वो क्या हो जाएगी, जानवर के जो लिम्फ नोड है वो सूजे हुए मिलेंगे। जैसे स्केपुला के पास देखेंगे अपन गर्दन की साइड में, तो वहाँ पे लिम्फ नोड इनलार्ज साइज में, बड़े आकार की मिलेगी। क्यों मिलेगी? क्योंकि Theileriosis की वजह से लिम्फ नोड क्या हो जाती है, सूजन आ जाती है, लिम्फ नोड में सूजन आ जाती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट साइन होता है Theileriosis का, ठीक है। टेम्परेचर हाई फीवर आएगा, सुपरफिशियल लिम्फ नोड बढ़ी हुई दिखाई देगी अपने को। तो ये Theileriosis के बहुत ही पिक्यूलर से सिम्टम है। इसके अलावा ऑफ फीड हो गया, चारा पानी खाना, दूध देना बंद कर दिया, वो सामान्य लक्षण तो सभी बीमारियों में देखने को मिलेंगे अपने को। पिक्यूलर साइंस क्या होते हैं इसके कि हाई फीवर रहेगा और सुपरफिशियल लिम्फ नोड इनलार्ज हो जाएगी, सूजन आ जाएगा उसमें, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट में क्या पढ़ेंगे अपन, इसका ट्रीटमेंट क्या है। तो इसके ट्रीटमेंट के लिए क्या काम में लेते हैं अपन, देखिए ट्रीटमेंट ऑफ Theileriosis. तो इसके लिए जो ड्रग ऑफ चॉइस है Theileriosis के लिए, ड्रग ऑफ चॉइस होती है वो क्या होती है, बुपरवाक्योन, बुपरवाक्विनोन होती है Theileriosis के लिए ड्रग ऑफ चॉइस। इसकी डोज रेट क्या होती है, 2.5 M G पर किलोग्राम बॉडी वेट, ठीक है। ये मार्केट में अवेलेबल होता है ब्यूटालेक्स के नाम से। ब्यूटालेक्स का इंजेक्शन आता है जिसमें क्या होता है, ब्यूपरवाक्विनोन। ये किसके काम में आता है, Theileriosis के ट्रीटमेंट के लिए काम में आता है। अब देखिए अपनी एग्जाम लायक क्या क्वेश्चन हुए Theileriosis से, ठीक है। ये तो अपन ने पढ़ लिया कि Theileriosis होता क्या है, कैसे होता है, क्या इलाज है। अब अपनी एग्जाम में क्या क्वेश्चन आएगा, सबसे पहला क्वेश्चन बनता है इसके उपनाम से, ठीक है। ईस्ट कोस्ट फीवर किसकी वजह से होता है, Theileriosis की वजह से होता है। दूसरा पॉइंट आ गया इसमें, Theileriosis पाया, थेलेरिया पाया कहाँ जाता है, डब्ल्यूबीसी में, आरबीसी या प्लेटलेट्स, लिम्फ कहीं भी दे देगा अपने को, तो क्या आंसर है उसका, डब्ल्यूबीसी के अंदर पाया जाता है। तीसरा पॉइंट होता है कोच ब्लू बॉडी से रिलेटेड। चौथा पॉइंट क्या होता है, देखिए मान लीजिए कोई जो जानवर है जिसके थेलेरिया था, ठीक है, थेलेरिया का इन्फेक्शन था, Theileriosis था, वो जानवर ख़त्म हो गया, तो उसका अपन ने क्या किया, पोस्टमार्टम किया। तो पोस्टमार्टम फाइंडिंग्स जो होगी वो भी पिक्यूलर होती है, जहाँ से भी अपने एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। पहला पॉइंट आता है इसमें कि अगर एडल्ट, एडल्ट एनिमल था तो उसमें क्या मिलेगा अपने को, punched out ulcer, punched out ulcer in abomasum. उसके रूमन का पार्ट जो होता है एबोमेसम, उसमें क्या मिलेंगे अपने को, अल्सर मिलेंगे। और अल्सर किस टाइप के होंगे, वो पंच्ड आउट अल्सर मिलते हैं पोस्टमार्टम फाइंडिंग, ठीक है। जानवर के Theileriosis हुआ था परंतु वो मर गया, मरने के बाद जब पोस्टमार्टम किया तो अपने को पोस्टमार्टम में क्या मिलेगा, punched out ulcer in abomasum, ठीक। तो क्वेश्चन क्या बन जाता है, Theileriosis की पोस्टमार्टम फाइंडिंग क्या होती है। पंच्ड आउट अल्सर हो गया, जेब्रा मार्किंग, जैसे सभी बीमारियों के लिए जो पोस्टमार्टम फाइंडिंग्स होती है वो पिक्यूलर होती है, अलग अलग होती है, वो कुछ उनमें से इंपॉर्टेंट है जो अपने को एग्जाम में क्वेश्चन देती है, वो ध्यान में रखना है। दूसरा देखिए इसमें अगर काफ के Theileriosis हुआ था और वो खत्म हो गया तो उसके क्या मिलेगा, रूमन में क्लोटेड मिल्क मिलेगा अपने को। ये पोस्टमार्टम फाइंडिंग्स होती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है जहाँ से अपनी एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट देखिए इसमें Babesiosis, नंबर नेक्स्ट देखिए Babesiosis, Babesiosis, ठीक है। Babesiosis के और कौन कौन से नाम हो सकते हैं, तो देखिए इसके नाम हो सकते हैं, एक तो हो सकता है टेक्सास फीवर, ठीक है, टिक फीवर बोल सकते हैं इसको, टिक फीवर बोल सकते हैं, रेड वाटर फीवर बोल सकते हैं, ठीक है, पायरोप्लाज्मोसिस बोल सकते हैं, पायरोप्लाज्मोसिस बोला जा सकता है इसको, ठीक है। उसके अलावा बाइलियरी फीवर बोल सकते हैं, ठीक है। बाइलियरी फीवर किस में बोलते हैं? Babesiosis in case of horse, घोड़े के केस में जो Babesiosis होता है उसके क्या बोला जाता है? बाइलरी फीवर बोला जाता है। तो ये हो गए इसके सिंपल से उपनाम। अब आते हैं अपन इसके वाहक, रोगजनक। अब आते हैं इसके रोगजनक या रोग कारक। तो Babesiosis का कारण क्या होता है? बेबेसिया बाइजेमिना, ठीक है। सामान्यतः जो Babesiosis होता है गाय भैंस में, उसका कारण क्या होता है? बेबेसिया, बेबेसिया बाइजेमिना होता है। बेबेसिया बाइजेमिना जो होता है वो किस में पाया जाता है? आरबीसी में, ठीक है, आरबीसी के अंदर पाया जाता है। यानी क्या बोल सकता हूँ मैं इसको? Intra erythrocytic, intra erythrocytic parasite है, ठीक। इंट्रा और इंटर में अपने को पता होना चाहिए। इंट्रा का मतलब होता है उसके अंदर, ठीक है, जैसे इंट्रा इरिथ्रोसाइटिक बोल रहा हूँ तो इंट्रा का मतलब क्या है? आरबीसी के अंदर। और इंटर इरिथ्रोसाइटिक बोलता हूँ मैं तो इंटर का क्या मतलब होता है? दो आरबीसी के बीच में, ठीक है, ये क्लियर होना चाहिए अपने दिमाग में। तो इंट्रा इरिथ्रोसाइटिक का मतलब क्या होता है? जो बेबेसिया बाइजेमिना होता है वो कहाँ पाया जाता है? आरबीसी के अंदर पाया जाता है। अब आरबीसी के अंदर पाया जा रहा है इसलिए क्या कर देगा? आरबीसी को ब्रस्ट कर देता है, आरबीसी को ख़त्म कर देता है, वहाँ से हीमोग्लोबिन फ्री हो जाएगा। हीमोग्लोबिन फ्री होकर कहाँ आने लग जाता है? यूरिन में आने लग जाता है। इसलिए इसमें क्या होता है? हीमोग्लोबिन यूरिया होता है, ठीक है। इसलिए इसको क्या बोला अपन ने? रेड वाटर फीवर। पेशाब जो होगा उसमें ब्लड आने लग जाएगा, ठीक है। तो पेशाब का कलर कैसा हो जाएगा? कॉफ़ी कलर। हीमोग्लोबिन यूरिया होता है इसमें। कल भी अपन ने पढ़ा था एक बीमारी में हीमोग्लोबिन यूरिया हो रहा था। कौन सी बीमारी में पढ़ा था? पीपीएच में पढ़ा था, ठीक है। वहाँ फास्फोरस की डेफिशिएंसी से हीमोग्लोबिन यूरिया हो रहा था और यहाँ पे बेबेसिया बाइजेमिना के इन्फेक्शन की वजह से हीमोग्लोबिन यूरिया होता है। नेक्स्ट पॉइंट आते हैं इसके वाहक पे। इस रोग का वाहक क्या होता है? तो इसका वाहक क्या है? वही टिक्स हैं, चीचड़। ये किस प्रजाति के हैं? बूफेलस, ठीक है। वहां पे पढ़ा था अपन ने हाइलोमा प्रजाति के और यहाँ पे होते हैं बूफेलस प्रजाति के टिक्स। अब इसके लक्षणों की बात करें तो Babesiosis के जो लक्षण होते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है इसमें? हाई फीवर होगा, ठीक है, हाई फीवर होता है। दूसरा, शरीर पे अपने को क्या दिखेंगे? चीचड़ जमा हुए दिखेंगे। नंबर तीसरा पॉइंट क्या देखेंगे अपन इसमें? हीमोग्लोबिन्यूरिया, हीमोग्लोबिन्यूरिया, इसकी वजह से क्या होगा? कॉफ़ी कलर का यूरिन होगा, ठीक है, कॉफ़ी के रंग का पेशाब होगा।
कॉफी के रंग का पेशाब होता है किसमें, Babesiosis में, ठीक है। तो ये इसके पिक्यूलर से साइन होता है। नेक्स्ट देखिए इसमें इसका उपचार, लक्षणों की बात कर रहे हैं अपन, तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और होता है इसमें, बेबेसिया डाइवर्जेंस। बेबेसिया डाइवर्जेंस एक स्पीसीज है बेबेसिया की डाइवर्जेंस, जो क्या करती है, इससे क्या होता है, pipe stem diarrhoea, pipe stem diarrhoea होता है, अर्थात जानवर को क्या होगा, इतना खतरनाक डायरिया होता है कि वो एक धार के रूप में गोबर बाहर निकलता है, ठीक है। जैसे नल का पाइप होता है जिससे नल के पाइप से पानी आता है बाहर, उसी प्रकार से यहाँ से गोबर निकलेगा इसमें जानवर के शरीर से। पाइप स्टेम डायरिया किसका लक्षण होता है, बेबेसिया डाइवर्जेंस का, इसको भी अपने को याद रखना है। अब देखते हैं अपन इसका उपचार, ठीक है। Babesiosis में क्या क्या पढ़ा अपन ने, बेबेसिया हो किससे रहा है, बेबेसिया बाइजेमिना से, ध्यान क्या रखना है इसमें, बेबेसिया बाइजेमिना किसके अंदर पाया जा रहा है, आरबीसी के अंदर, और इसमें क्या होता है, हीमोग्लोबिन्यूरिया होता है, ठीक। उपचार की बात करें तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट के अलावा इसमें क्या देंगे अपन, ड्रग ऑफ चॉइस जो होती है Babesiosis के लिए वो क्या होती है, ड्रग ऑफ चॉइस बेरेनिल। जो फील्ड में प्रैक्टिस करते हैं लोग उनको पता होगा बेरेनिल क्या होता है, कौन सा इंजेक्शन है, इंजेक्शन की फॉर्म में आता है इंजेक्शन बेरेनिल, ठीक है। इसमें क्या होता है, डाइमीनाजीन, डाइमीनाजीन एसिचुरेट, डाइमीनाजीन एसिचुरेट होता है, ठीक है, इंजेक्शन बेरेनिल में, जिसकी डोज रेट कितनी होती है, three point five M G per kilogram body weight. इस इंजेक्शन को लगाया जाता है इंट्रामस्कुलर, ठीक है, और इसको कम से कम इसमें गैप होना चाहिए दो से तीन दिन का, ठीक है, बहत्तर घंटे पहले इसको वापस नहीं लगाना चाहिए। तो ये हो गया Babesiosis, ठीक है। Babesiosis में ध्यान क्या रखना है अपने को कि आरबीसी के अंदर पाया जाता है। दूसरा पॉइंट क्या होता है इसमें, हीमोग्लोबिन्यूरिया होता है। ट्रांसमिट किससे होता है, टिक्स से होता है, बूफेलस प्रजाति के जो टिक्स होते हैं उनसे ट्रांसमिट होता है, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट देखिए इसमें, नेक्स्ट जो Protozoal Disease है वो है trypanosomiasis. Trypanosomiasis, trypanosomiasis जो है इसको विभिन्न नामों से जाना जाता है। इसके उपनाम क्या-क्या हैं, इसके उपनाम होते हैं नागाना डिजीज, नागाना डिजीज, और क्या होता है ये सुर्रा, कैमल के केस में क्या बोलते हैं इसको, सुर्रा या तीबरसा। देखिए सुर्रा का मतलब क्या होता है, सड़ा हुआ, ठीक है, रोटन, रोटन मीन्स सड़ा हुआ।
इसमें स्किन इन्फेक्शन होता है, ठीक है, उससे क्या हो जाती है, इसकी पूरी स्किन सड़ी हुई हो जाती है, सड़ जाती है एक तरीके से, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, सुर्रा। और तीबरसा क्यों बोल रहे हैं, ये क्रोनिक कंडीशन है, तीन साल में वापस अपीयर होती है, इसलिए इसको क्या बोला अपन ने, तीबरसा बोला। और क्या बोल सकते हैं इसको, जैसे घोड़े के केस में क्या बोलते हैं इसको, डोरिन, डोरिन, ठीक, ये होते हैं इसके उपनाम। अब नागाना जो डिजीज होता है वो इसके कारक क्या क्या हैं, देखिए स्पीसीज के रूप में देखेंगे अपन, तो इसका कारक क्या होता है, ट्रिपेनोसोमा कोंगोलेंस, कोंगोलेंस। टीबरसा का कारण क्या होता है, ट्रिपेनोसोमा इवांस, ट्रिपेनोसोमा इवांसी। और डोरिन का जो कारक होता है वो क्या होता है, ट्रिपेनोसोमा इक्विपर्डम। अब देखिए अपनी एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे सुर्रा या तीबरसा, ठीक है, ये किससे हो रहा है, ट्रिपेनोसोमा इवांसाई से। इसकी खोज किसने की थी, ग्रिफिथ इवांस नाम के वैज्ञानिक ने की थी। उनके रिगार्ड में क्या किया गया है, इसको नाम दिया गया है ट्रिपेनोसोमा इवांसाई। तो ग्रिफिथ इवांस ने खोज की थी। ऊँटों में पाई जाने वाली ये बहुत ही खतरनाक प्रकार की बीमारी है, ठीक है, जिसे सुर्रा भी बोला जाता है और तीबरसा भी बोला जाता है। अब देखिए इसका वाहक क्या होता है, तो इस रोग का जो वाहक होता है वो क्या होता है, बाइटिंग फ्लाई, बाइटिंग फ्लाई यानी मक्खियाँ जो काटती है, काटने वाली जो मक्खियाँ होती है वो इसकी वाहक होती है। वो कौन सी होती है, टेबेनस, ठीक है, इसको क्या बोल, बोला गया, टेबेनस फ्लाई, बाइटिंग फ्लाई। इसकी क्या होती है, रोगवाहक होती है, अर्थात एक जानवर से दूसरे जानवर में इस रोग को ट्रांसमिट करती है। नेक्स्ट देखिए अब इसके लक्षणों की बात करें अपन, ठीक है, तो लक्षणों के लिए अपन सबसे पहले बात करें अपन सुर्रा या तीबरसा की। तो देखो ऊँट में होने वाली सामान्य बीमारी है ये, ऊँट में लक्षण क्या क्या होते हैं ऊँट के अंदर। सबसे पहला लक्षण होता है इसमें इंटरमिटेंट फीवर होता है, इंटरमिटेंट फीवर। इसका क्या मतलब होता है इंटरमिटेंट का, फीवर बढ़ेगा कम हो जाएगा, फिर बढ़ेगा कम हो जाएगा, ठीक है, ऐसे जिगजैग फीवर होता है, तो इसे क्या बोला अपन ने, इंटरमिटेंट फीवर रहता है। दूसरा पॉइंट देखिए इसमें क्या लक्षण दिखाई देगा अपने को, जो ट्रिपेनोसोमा इवांसी है जो ऊँट के शरीर के अंदर है, ये क्या करता है, उसके ब्लड ग्लूकोज को काम में ले लेता है, ठीक है। ट्रिपेनोसोमा इवांसाई जो ऊँट के ब्लड में है वो ब्लड ग्लूकोज को काम में ले लेता है, तो ऊँट के शरीर में क्या हो गया, ग्लूकोज लेवल डाउन हो जाता है, इसलिए ऊँट के कुबड़ में जो फैट होती है उसके ऑक्सीडेशन से वो क्या करता है, एनर्जी जनरेट करता है, तो ऊँट का ग्लूकोज लेवल डाउन हो जाएगा, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या हो जाएगा इसमें, ऊँट का कुबड़ जो है वो गायब हो जाएगा, ऊँट का कुबड़ क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा इस केस में।
ठीक है। चौथा लक्षण इसमें क्या देखने को मिलेगा, ऊंट का जो वृषण कोश है, स्क्रोटम एंड सीथ, इसमें क्या हो जाएगी, सूजन आ जाएगी। तो ये ट्रिपेनोसोमियासिस के या सर्रा के या तीबरसा के ऊंट में सामान्य लक्षण अपने को देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं अपन इसके ट्रीटमेंट की, ठीक है। ट्रिपेनोसोमियासिस या सुर्रा के ट्रीटमेंट की बात करें तो इसका ट्रीटमेंट देखिए, ड्रग ऑफ चॉइस क्या होती है ट्रिपेनोसोमियासिस के लिए, क्यूनापायरामिन सल्फेट होती है, ठीक है। जो लोग फील्ड में काम करते हैं उन्होंने सुना होगा नाम क्यूनापायरामिन सल्फेट, ठीक है, जिसकी डोज रेट कितनी होती है, 4.4 एम जी पर किलोग्राम बॉडी वेट। क्यूनापायरामिन सल्फेट क्या होती है, ट्रिपेनोसोमियासिस के लिए ड्रग ऑफ चॉइस होती है। अब मार्केट में जो अवेलेबल है, जो फील्ड में प्रैक्टिस कर रहे हैं लोग, उनको पता होगा, एक इंजेक्शन होता है ट्राइक्यून, ठीक है, और एक इंजेक्शन आता है सुर्राल। तो ट्राइक्यून के अंदर क्या होता है, क्यूनापायरामिन सल्फेट होता है, जिसे कैसे लगाया जाता है, सबक्यूटेनियस, ठीक है, सबक्यूटेनियस इंजेक्शन की फॉर्म में लगाया जाता है। जब जी इंजेक्शन जो सुर्राल है, इसमें क्या होता है, आइसोमेटामीडियम। तो आइसोमेटामीडियम भी क्या होती है, ट्रिपेनोसोमियासिस के लिए ड्रग है एक, आइसोमेटामीडियम। ये इंजेक्शन सुर्राल में और इसको काम में लिया जाता है डीप इंट्रामस्कुलरली, ठीक। तो इसका ट्रीटमेंट हो गया। इसके अलावा सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट अपने को करना ही होता है, ठीक है। एंटीपायरेटिक, एंटी इन्फ्लामेटरी लगाएंगे, एंटीहिस्टामिनिक लगाएंगे और एंटीबायोटिक भी काम में लेंगे इसमें, ठीक। अब आते हैं अपन डोरिन, जो घोड़े के लिए पढ़ा अपन ने डोरिन, उसका पिक्यूलर साइन क्या होता है, डॉलर स्पॉट। इसमें क्या होगा, बाइटिंग फ्लाई जब एक घोड़े को काटती है स्किन पे, त्वचा पर जब काटेगी, तो जो ट्रिपेनोसोमा उसके अंदर है, ठीक है, टेबेनस फ्लाई के अंदर, वो उसकी स्किन के अंदर पेनिट्रेट करा जा, कर जाता है। स्किन के अंदर जाके वो मल्टीप्लाई होके क्या कर देगा, उस एरिया में डॉलर स्पॉट बना लेता है। जैसे सिक्का होता है, उस सिक्के की फॉर्म में स्पॉट बन जाते हैं उसकी स्किन पे, ठीक है। ये इसको क्या बोलते हैं अपन, डॉलर स्पॉट। तो डॉलर स्पॉट किसका साइन है, डूरिन का साइन है। डूरिन क्या है, ट्रिपेनोसोमियासिस है घोड़े के केस में, ठीक है। तो ये भी याद रखना है अपने को। तो ये पढ़ा अपन ने ट्रिपेनोसोमियासिस। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, लीशमानियोसिस। लीशमानियोसिस देखिए, लीशमैनियोसिस जो होता है इसको अपन दो भागों में विभाजित कर सकते हैं, दो प्रकार से पढ़ेंगे इसको। एक तो होता है ये क्यूटेनियस लीशमैनियोसिस, ठीक है, क्यूटेनियस लीशमैनियोसिस, और एक होता है विसरल लीशमैनियोसिस, ठीक है। Cutaneous leishmaniasis and visceral leishmaniasis, इसको मैंने डिवाइड कर दिया दो पार्ट में। जो क्यूटेनियस लीशमैनियोसिस होता है ये किसकी वजह से होता है? लीशमानिया ट्रोपिका, ठीक है, किसकी वजह से हो रहा है ये? लीशमानिया ट्रोपिका की वजह से। जबकि विसरल लीशमैनियोसिस किसकी वजह से हो रहा है? लीशमानिया डोनोवेनाई, लीशमानिया डोनोवेनाई की वजह से होता है विसरल लीशमैनियोसिस। क्यूटेनियस जो लीशमैनियोसिस होता है इसको क्या बोला जाता है? और इसको बोल सकते हैं अपन ओरिएंटल सोर बोल सकते हैं या दिल्ली बॉयल्स बोल सकते हैं, ये इसके उपनाम होते हैं। जबकि विसरल लीशमैनियोसिस को क्या बोला जाता है? डमडम फीवर, ठीक है, डमडम फीवर, कौन सा फीवर? डमडम फीवर। और क्या बोल सकते हैं इसको? काला अजार, आचार नहीं है, काला अजार, ठीक है। तो ये अंतर होता है दोनों में। दोनों का ही जो रोग कारक है वो अपन ने क्या पढ़ा? लीशमैनिया ट्रोपिका पढ़ा क्यूटेनियस लीशमैनियोसिस के लिए, और लीशमैनिया डोनोवेने पढ़ा विसरल लीशमैनियोसिस के लिए। अब इन दोनों का जो वाहक होता है वो क्या होता है? सैंड फ्लाई, ठीक है, फ्लेबो फ्ले फ्लेबोटोमस, ठीक है, सैंड फ्लाई फ्लेबोटोमस क्या होती है? इस रोग का वाहक होती है जो एक जानवर से दूसरे जानवर में इसको ट्रांसमिट करती है। अब लीशमैनियोसिस जो होता है वो generally dog and human beings में देखने को मिलता है। नंबर नेक्स्ट पॉइंट इसमें क्या है, इसमें क्या होगा देखिए, क्यूटेनियस लीशमैनियोसिस में क्या होता है, जो जानवर है उसकी त्वचा, ठीक है, उसकी त्वचा ही प्रभावित होती है क्यूटेनियस लीशमैनियोसिस में, ठीक है, जिसके अपन ने ये नाम दे दिया उपनाम। जबकि विसरल लीशमैनियोसिस में क्या होगा, उसके विसरल ऑर्गन्स भी प्रभावित होते हैं इस बीमारी से, ठीक। इसके सिम्टम्स की बात करें तो स्किन लीजन्स मिलेंगे, स्किन पे घाव मिलेंगे अपने को देखने को। इसके ट्रीटमेंट के लिए देखें तो ट्रीटमेंट क्या होता है लीशमैनियोसिस का, लिथियम एंटोमनी टार्ट्रेट, ठीक है, लिथियम एंटोमनी टार्ट्रेट का इंजेक्शन होता है एंथियोमेलिन, एंथियोमेलिन के नाम से अवेलेबल होता है ये मार्केट में, जो अपन उस जानवर की किस अवस्था तक लीशमैनियोसिस हो रखा है उसके आधार पर इसकी डोज लगा सकते हैं। अपने को ये ध्यान रखना है एंथियोमेलिन ही कहाँ पे काम में लेते हैं, सिस्टोसोमियोसिस। आगे जब पैरासाइटिक डिजीज पढ़ेंगे वहाँ भी इसका नाम पढ़ेंगे, पर एंथियोमेलिन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट इंजेक्शन है, इसको याद रखना है। इसमें क्या होता है, लिथियम एंटोमनी टार्ट्रेट, ठीक है, लिथोवेट के नाम से भी अवेलेबल होता है ये इंजेक्शन, ये ध्यान रखना है, ठीक। ये हो गया leishmaniasis. Last and very important point होता है Coccidiosis, ठीक है, जहां से अपने एग्जाम में एक क्वेश्चन निश्चित रूप से पूछा जाता है। Coccidiosis का नाम जब भी दिमाग में आता है तो अपने दिमाग में सबसे पहले क्या आता है, पोल्ट्री Coccidiosis. Coccidiosis जो होता है वो पोल्ट्री यानी मुर्गी के केस में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डिजीज है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बीमारी होती है मुर्गी के केस में, ठीक है। देखिए नेक्स्ट पढ़ेंगे अपन Coccidiosis, ठीक है, होता किससे है, आइमेरिया स्पीसीज से होगा, आइमेरिया स्पीसीज से होता है। अब इसको देखिए दो भागों में डिवाइड करके पढ़ेंगे अपन, एक तो पढ़ेंगे कैटल में, ठीक है, और दूसरा पढ़ेंगे अपन पोल्ट्री में। पोल्ट्री Coccidiosis पोल्ट्री के लिए बहुत ही खतरनाक बीमारी है भैया ये। पोल्ट्री Coccidiosis को समझने की कोशिश करेंगे अपन एक ही बार में, ध्यान से देखना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है ये। पोल्ट्री Coccidiosis, ठीक है। अब देखिए पोल्ट्री में जो Coccidiosis होता है वो अलग-अलग स्पीसीज की वजह से होता है, ठीक है। अलग-अलग स्पीसीज होती है जो इसकी इंटेस्टाइन होती है पोल्ट्री या मुर्गी की जो आंत होती है उसके अलग-अलग भागों को प्रभावित करती है, ठीक। मैं यहाँ पे मुर्गी की आंत का एक चित्र बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, समझना इसको। ये मान लीजिए मुर्गी की आंत है, ठीक है। ये पार्ट बनाया है मैंने स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है, छोटी आंत, और ये वाला पार्ट बना दिया मैंने लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है, बड़ी आंत का। छोटी आंत में दो भाग बना दूं मैं, ये तो है सीकम और ये बना दिया मैंने रेक्टम। ध्यान देना इस बात पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है, एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर आएगा यहाँ से, ठीक है। पोल्ट्री के आंत का चित्र बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे ऊपर बनाया मैंने स्मॉल इंटेस्टाइन। अब स्मॉल इंटेस्टाइन का ऊपर वाला पार्ट कौन सा होता है, डिओडेनम होता है, ठीक है। ये पूरी हो गई स्मॉल इंटेस्टाइन यहाँ तक। ये नीचे वाला पार्ट बना दिया मैंने लार्ज इंटेस्टाइन का, इसका एक पार्ट बना दिया मैंने सीकम, एक पार्ट बना दिया मैंने रेक्टम। अब देखिए जो ड्यूडोनम को प्रभावित करने वाला आइमेरिया होता है वो होता है आइमेरिया एसरवुलिना, ठीक है। आइमेरिया एसरवुलिना किसको प्रभावित करेगा? ड्यूडोनम को प्रभावित करेगा, ठीक। ये पता कैसे लग रहा है अपने को? मान लीजिए आइमेरिया यानी coccidiosis से कोई मुर्गी मर गई, उसका अपन ने पोस्टमार्टम किया तो उसकी पोस्टमार्टम फाइंडिंग से पता लग रहा है कि इसका इन्फेक्शन होने से कौन सा पार्ट प्रभावित होता है, दूसरे के इन्फेक्शन से कौन सा पार्ट प्रभावित हो रहा है, ठीक है। ये पोस्टमार्टम फाइंडिंग से अपने पास आया है। तो ड्यूडोनम को प्रभावित कर रहा है आइमेरिया एसोरविलिना। ये जो बची हुई स्मॉल इंटेस्टाइन है इसको प्रभावित करता है आइमेरिया नेकाट्रिक्स, ठीक है। आइमेरिया नेकाट्रिक्स किसको प्रभावित कर रहा है? Rest of intestine except duodenum, ठीक। अब आते हैं अपन सीकम में। सीकम को प्रभावित करने वाला आइमेरिया होता है आइमेरिया टेनेला, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन का जो पार्ट है सीकम, उसको प्रभावित करता है आइमेरिया टेनेला। और लार्ज जो लार्ज इंटेस्टाइन का जो रेक्टम पार्ट है, रेक्टल पार्ट है, इसको प्रभावित करता है आइमेरिया बर्नेटी, ठीक है भैया, क्लियर। आइमेरिया एसरवुलाना किसको प्रभावित कर रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन के ड्यूडोनम पार्ट को। आइमेरिया नेकाट्रिक्स किसको प्रभावित कर रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन पूरी, ठीक है। आइमेरिया टेनेला प्रभावित कर रहा है सीकम को, आइमेरिया बर्नेटी प्रभावित कर रहा है रेक्टम को। ये ध्यान रखना अपने को, ठीक। अब देखिए ये जो इंटेस्टाइन है स्मॉल इंटेस्टाइन, इन दोनों की वजह से जो coccidiosis हो रहा है इसको क्या बोल सकते हैं अपन? इधर लिख दूं मैं, इंटेस्टाइनल coccidiosis, इंटेस्टाइनल coccidiosis, ठीक है। इंटेस्टाइनल coccidiosis किसकी वजह से हो रहा है? आइमेरिया नेकेट्रिक्स और आइमेरिया एसरवुलिना दोनों की वजह से हो रहा है। अगर ऑप्शन में दोनों है तो कौन सा ज़्यादा मोर करेक्ट हो जाएगा? आइमेरिया नेकेट्रिक्स मोर करेक्ट होगा, ठीक है, क्योंकि ये पूरी स्मॉल इंटेस्टाइन को प्रभावित कर रहा है, जबकि आइमेरिया एसरवुलिना केवल ड्यूडेनम पार्ट को प्रभावित कर रहा है। सीकम को प्रभावित कर रहा है आइमेरिया टेनेला, इसको मैं बोल दूं कौन सा coccidiosis हो गया ये? सीकल coccidiosis, ठीक है। सीकम पार्ट में हो रहा है, इसको, इसके लिए इसको मैंने क्या बोल दिया? सीकल coccidiosis, ठीक, क्लियर है। सीकम को प्रभावित कर रहा है आइमेरिया टेनेला, इसकी वजह से हो रहा है सीकल coccidiosis. नेक्स्ट देखिए रेक्टम पार्ट में प्रभावित करने वाला आइमेरिया, आइमेरिया बर्नेटी, इसको मैं बोल दूं रेक्टल coccidiosis, ठीक। एग्जाम के लायक क्वेश्चन है हर एक पॉइंट से। इंटेस्टाइनल coccidiosis किसकी वजह से हो रहा है, सीकल coccidiosis किसकी वजह से होता है, रेक्टल coccidiosis किसकी वजह से होता है, ठीक है, क्लियर हो गए। इंटेस्टाइन, पूरी इंटेस्टाइन की बात कर ले तो कौन कौन सी स्पीसीज की वजह से मुर्गी की आंत में coccidiosis के साइन मिलते हैं या होते हैं, ये ध्यान में रखना है। अब देखिए इनमें से सबसे खतरनाक की बात करें तो आइमेरिया टेनेला मोस्ट डेंजरियस होता है, सबसे खतरनाक होता है भैया, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, स्मॉल इंटेस्टाइन। अब किसी जानवर, किसी मुर्गी के मान लीजिए स्मॉल इंटेस्टाइन में Coccidiosis हो रखा है या इंटेस्टाइनल Coccidiosis हो रहा है, तो उसकी जो फिसीज आएगी, ठीक है, उसकी जो विष्ठा होगी उसमें क्या आएगा, म्यूकस आएगा, ठीक है। यहाँ लिख रहा हूँ मैं, इंटेस्टाइनल Coccidiosis है तो उसकी विष्ठा में क्या आएगा, म्यूकस आएगा, ठीक। अगर उसको सीकल Coccidiosis है तो उसकी विष्ठा में क्या आएगा, ब्लड मिक्स आएगा वो, ठीक है। अगर रेक्टल Coccidiosis है तो उसकी विष्ठा में क्या होगा भैया, म्यूकस भी होगा और ब्लड भी होगा, दोनों होगा, ठीक है। ये तीनों में अंतर है, ध्यान में रखना अपने को। दूसरा अंतर क्या होता है इनमें, इंटेस्टाइनल Coccidiosis जो होता है वो किस एज में प्रभावित करता है, तो इसके लिए होता है लगभग सिक्स वीक्स, ठीक है, फाइव टू सिक्स वीक की एज में इंटेस्टाइनल Coccidiosis ज़्यादा होने की संभावना रहती है। जबकि जो सीकल Coccidiosis होता है वो तीन से चार वीक की एज में होता है। और रेक्टल Coccidiosis किस में होता है, एकदम नए बच्चों में होता है, नए चिक्स में होता है, एक वीक के मुर्गी के बच्चों में सीकल रेक्टल Coccidiosis होने की संभावना अधिक रहती है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको रट्टा मार लेना, एक क्वेश्चन एग्जाम में निश्चित रूप से यहाँ से आएगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, इसके ट्रीटमेंट के लिए। ट्रीटमेंट की बात करें अपन तो मुर्गी में ट्रीटमेंट के लिए या Coccidiosis के लिए drug of choice, drug of choice क्या होती है इसमें, एम्प्रोलियम, ये याद रखना है। एम्प्रोलियम क्या है, ड्रग ऑफ चॉइस है फॉर Coccidiosis, ठीक। एम्प्रोलियम ड्रग ऑफ चॉइस होती है, एम्प्रोलियम पाउडर दिया जाता है इसको, जो ड्रिंकिंग वाटर होता है उसके अंदर एम्प्रोलियम पाउडर मिला दिया जाता है, जिसकी वजह से ये कंट्रोल हो सकता है। तो ये पढ़ा अपन ने पोल्ट्री Coccidiosis, ठीक है। कैटल के केस में इसको क्या बोलते हैं अपन, विंटर Coccidiosis, विंटर Coccidiosis. और इसका जो रोगजनक होता है वो क्या होता है, आइमेरिया जोर्नी, ठीक है। किसकी वजह से होता है, आइमेरिया जोर्नी की वजह से होता है कैटल के केस में। इसमें क्या साइन होंगे, इसके लक्षणों की बात करें तो इसमें क्या लक्षण होते हैं, कैटल को क्या होगा, डायरिया हो जाएगा, ठीक है, खतरनाक तरीके का डायरिया होता है, जिसमें क्या हो सकता है, गोबर के साथ ब्लड भी मिक्स हो सकता है, ठीक है, यानी ब्लडी डायरिया भी हो सकता है। डायरिया होगा, ओफीड हो जाएगा, जानवर बहुत कमजोर की कमजोरी की अवस्था में आ जाएगा, दूध देना बंद कर देगा, वो सामान्य लक्षण होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है इसमें, ब्लडी डायरिया हो सकता है। अब इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो देखिए ट्रीटमेंट के लिए क्या करेंगे, चूंकि इसमें क्या हो रहा है, डायरिया हो रहा है, तो सबसे पहला पॉइंट अपने को क्या ध्यान में रखना है, फ्लूइड थेरेपी, ठीक है। फ्लूइड थेरेपी यानी रिंगर लैक्टेट उसको आईवी रूट से चढ़ाएंगे अपन। दूसरा पॉइंट क्या काम में लेंगे इसमें, ब्लडी डायरिया के लिए सल्फर ड्रग्स, सल्फा ड्रग्स काम में लेते हैं। नंबर तीसरा पॉइंट इसमें लेते हैं अपन मेट्रोजिल, ठीक है, मेट्रोजिल यानी मेट्रोनिडाजोल, मेट्रोनिडाजोल एंटीबायोटिक है जो कि एनारोबिक बैक्टीरिया पे काम करती है। ये सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने से होने से रोकेगी मेट्रोनिडाजोल। इसके अलावा इसमें क्या काम में लेते हैं अपन, लेप्रोमाइड, ठीक है, हीमोस्टेट भी काम में ले सकते हैं, जैसे इंजेक्शन क्रोम वगैरह आते हैं वो भी लगाए जाते हैं, ठीक। उसके अलावा एंटीहिस्टामिनिक हो गया। ये सारी चीज़ें काम में लेते हैं अपन कैटल के विंटर Coccidiosis के ट्रीटमेंट के लिए। ये ट्रीटमेंट रेगुलर रखना पड़ता है अपने को तीन से चार दिन तक, तब जाके ये जानवर रिकवर हो सकता है, बहुत कम संभावना रहती है इसमें, ठीक है। तो आज के क्लास में अपन ने क्या पढ़ा, प्रोटोजोआ से होने वाली सामान्य सी बीमारियां, उनके रोग कारक, उनके वाहक, उनके लक्षण और उनके उपचार। इस क्लास से अपने एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन आने की प्रबल संभावना है, तो इस वीडियो को पूरा अच्छे से देखना है और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।